हेलो फ्रेंद्स अब सभी का सवगत है अच्छे पर सब्टेम्स में वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दिजेगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दिजेगा अज का टॉपिक है का एक्सपेक्टेट कट अफ तो एक्सपेक्टेट कर लिजेगा तो चलिए बात करते हैं एक्सपेक्टेट कट आफ जानने से पहले आपका भात लिए एक्सपेक्त आफ कौन से एक्टेट कॉन से एक्टेट करता से फिर्ट बात करें तो पिछली साल के तो सब्सक्राइब पिशले सब धने के आस्पास वेकर्जिया था लेकिन फाेटीन çek असपास किना कर देनक फाइन सिह आ हुटाय में तुर से ट्रेंज के घ्रप्राइए के तैंटर यहीं ओन फेकर हैं तो उसमें हम हम एक्चुली यह एक्सपेक कर सकते हैं कि जो इस बार जो है थाउजन प्लस जो हैं से यह भी शायद फाइनल वैकेंसी में हम लोग को एक्चुली मतलब एड हुए हुए देखा जा सकते हैं इसका एक हाई पॉसिबिलिटी तो है अगर मेरे हिसाब से अप्रोक्स थाइन हंड सब्सक्राइब कर सकते हैं तो उसको पर तो अभी असली कॉंपीटिशन लेवल के बारे में तो डिसेंट टाइम जो एक आटी आई जो बहुती मतलब चारों का मतलब एक स्टुडेंट ने किया था जिसमें से पता चल गया कि एक्जीटिव का जो एक्चुली आप्लीकेशन हुआ है वह 52 तौजन के आज पास हुआ है और अचुली ऐसा नहीं कि 52 तौजन ही डिए एक्सम देने के लिए आगें सायद से 70 और 70 तुडेंट होग तो अब लगभग 35,000 के आसपास सर्मान सकते हैं कि श्रेंड वहां पर आये होंगे एक्जम देने के लिए तो यह जो नंबर है अच्छली पिछले साल के कंपरेजन में बहुत ही काम है कि पिछले साल जो अच्छली एसेशन हुआ था वह लगभग अच्छली एक्सपेक कर सकते के वान लगभ और वन लगभ 20,000 के आसपास तो इस बर जो वैलिट है वो 52,000 है तो लगभग मतलब 2.5 तुटी तीम्स मतलब लास्ट यर था इस बर तो 2.5 तुटी तीम्स का मतलब कम है तो अबियसली एक बार आया और फेकेंस भी लगभग सही ह अच्छली एक बहुती बार अधिवेंटेश का में दिखा जा सकता है और एक्चली आइडी प्लस पॉइंट है वह है कि मतलब बाकी जो एक्जम है अच्छली अम लोग अगर बैंक एक्जम के बात करेंगे इस भी हो गया भी बेस हो गया और इसन टैम इस जो एक्जम हुआ अच्छली एक्जम देने आते हैं तो उससे अच्छली क्या हो देखी जो कॉंपेटिशन लेवेल है वह बढ़ जाता है लेकिन आईडी प्लस एक्जम है जिसमें आपको मतलब ऐस स्टूडेंट नहीं मिलेगा कि मतलब मिलने के चांस बहुत ही कम है कि जो किसी और सेक्टर म अच्छी में सिलिक्ट हो गया फिर आईडी बेगा एक्जम देने आए तो ऐसा मतलब बहुत ही रियार पॉसिबिलिटी है तो एक बहुत यह बहुत ही और और जो मतलब बात ही कि कोशन लेवेल जो है बहुत ही इंपोर्टन है तो हर सल के तरह एक्जम लेवेल तो आपिशल होता ही है तो इस साल भी हुआ है तो पिछली बाल के हिसाब से पैटर्ण भी चेंज हो गया तो मतलब से जीए इंक्रूट नहीं था लेकिन इस बाट जीए भी इंक्रूट है और बहुत ही ज्यादा मतलब अच्छे लेवेल के जीए और मैथ रिजनिंग का भी मतलब जो ले से 112, OBC 106-108, EWS 104-106, SC 108-102, ST 922-94 तक जा सकते हैं इसमें आप प्लस मैनस दो कर सकते हैं तो मेरे हिसाब से तो इतना ही रेंज होना चाहिए वैसे बहुत सरे स्टूट होंगे जो 130 भी प्लस कर गये लेकिन आपको बता देरें कि अच्छुली एक्टेम्ड करना और होता है तो अच्छुली मेरे हिसाब से इतना ही कटफ तो आना चाहिए तो लेट सी देखते है कहा होता है तो थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो